अभी आपने कल ही देखा Exynos 1330 का कंपैरिजन। आज जो कंपैरिजन है वो Dimensity 7200 versus Exynos 1380 का मैं कंपेयर करूंगा। तो देखते हैं कि आज का Exynos 1380 बेटर हो पाता है Dimensity 7200 के या फिर कितना क्लोज जा पाता है, यही मैं बताने की पूरी कोशिश करूंगा। आपको बेंचमार्क एंड बाकी सबका भी आइडिया दूंगा। हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Tech Room. अनाउंस डेट की बात करें तो Dimensity अनाउंस किया गया था फरवरी 2023 में, Exynos भी सेम फरवरी 2023 में अनाउंस किया गया था, डेट डिफरेंट है। एंड यहाँ पे क्लास की बात किया तो दोनों ही प्रोसेसर मिड रेंज में आते हैं। मॉडल नंबर में Dimensity का मॉडल नंबर है MT6886, Exynos का मॉडल नंबर है S5E8835। And TDP की बात किया तो जिसका जितना हाई वो TDP उतना बेटर परफॉर्मेंस रहेगा, बट उसके साथ साथ बैटरी एंड यहाँ पे हीटिंग इशू देखने को मिलेगा। तो Dimensity 8 वॉट के साथ है एंड Exynos 5 वॉट के साथ देखने को मिलेगा। एंड अब बात करें आर्किटेक्चर की तो दोनों ही जो प्रोसेसर दिए गए हैं वो ऑक्टा कोर प्रोसेसर हैं। Dimensity में मिलेगा two core two point eight gigahertz clock Cortex A seven hundred and fifteen, बाकी six core two gigahertz clock Cortex A five hundred and ten है। तो दो कोर प्राइमरी परफॉर्मेंस के लिए लगाए गए हैं, बाकी सिक्स कोर पावर इफिशियंसी के लिए लगाए गए हैं। वहीं पे यहाँ पे बात करें Exynos किसमें मिलेगा four core two point four gigahertz clock Cortex A seventy eight, four core two gigahertz clock Cortex A fifty five. तो यहाँ पे जो आपको इस बार परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी वो Exynos में थोड़ी ज़्यादा होगी because इसमें फोर कोर लगाए गए हैं Cortex A seventy eight के। हाँ, इसकी फ्रीक्वेंसी एंड TDP कम है, तो लास्ट में आपको कंक्लूजन वाले पार्ट में समझ में आएगा कि कितनी परफॉर्मेंस का डिफरेंस हो रहा है दोनों ही प्रोसेसर के बीच में। एंड अब बात करें यहाँ पे फ्रीक्वेंसी सपोर्ट की, तो फ्रीक्वेंसी में Dimensity जो है 2800 मेगाहर्ट्ज़ का सपोर्ट करेगा एंड Exynos में 2400 मेगाहर्ट्ज़ की स्पीड दी गई है। फैब्रिकेशन जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट रहता है, तो जिसका जितना स्मॉल फैब्रिकेशन होगा उतना बेटर प्रोसेसर बन जाएगा। Dimensity 4 nanometer TSMC based technology के साथ होगा and Exynos 5 nanometer Samsung based technology के साथ होगा, तो बेटर यहाँ पे Dimensity है because ये 4 nanometer plus TSMC based technology है। ग्राफिक सपोर्ट में जो Dimensity में दिया गया है वो है Mali G six hundred ten M P four, इसका आर्किटेक्चर वॉलहॉल 3 है। Exynos में मिलेगा Mali G sixty eight M P five, previous version Exynos 1330 में भी सेम मिला था Mali G sixty eight but M P four था एंड इसका आर्किटेक्चर जो है वॉलहॉल 2 ही है। एंड आर्किटेक्चर की बात हो गई, अब यहाँ पे बात करें फ्रीक्वेंसी की, तो Dimensity है 1130 मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक चलता है एंड Exynos का 950 मेगाहर्ट्ज़ सेम Exynos 1330 की तरह ही है। एंड अब बात करें यहाँ पे floating point flops, floating point operation per second, मतलब आपका जो प्रोसेसर है कितनी उसकी कंप्यूटेशनल पावर है। जो Dimensity है 1100 प्लस स्कोर करेगा गीगा फ्लॉप्स में एंड यहाँ पे Exynos का 608 है। इन फ्यूचर ये 100 तक मतलब 1000 तक जा सकता है क्योंकि ये जो आपको स्कोर देखने को मिल रहा है ये अनऑफिशियल स्कोर है एंड कहीं भी मेंशन नहीं है, मैंने अपने हिसाब से लिखा है। मेमोरी टाइप की बात करें तो मेमोरी टाइप सपोर्ट में दोनों ही processor L P D D R five को ऑन पेपर सपोर्ट करते हैं, फोन में डिफरेंस जरूर देखने को मिलेगा। एंड यहाँ पे स्टोरेज टाइप की बात किया तो यहाँ पे UFS 3.1 का मैक्सिमम सपोर्ट दोनों ही प्रोसेसर के साथ रहता है। अगर यहाँ पे एक प्रोसेसर में L P D D R five on phone मिल रहा है एक पे L P D D R four X, तो परफॉर्मेंस डिफरेंस भी काफ़ी रहेगा। तो यहाँ पे आपको देखना पड़ेगा कि आपके फ़ोन में कौन सा RAM type and storage type दिया गया है। वैसे ही जो I Q Z seven वाला आया है फ़ोन, उसमें आपको L P D D R four X and U F S two point two का सपोर्ट दिया गया है, तो यहाँ पे प्रोसेसर का पूरा यूज़ नहीं हुआ है।
एंड अब बात करते हैं गेमिंग ग्राफिक्स की। तो गेमिंग ग्राफिक्स में मैंने डायमेंसिटी का डेटा वीवो वी ट्वेंटी सेवन से लिया है, वैसे I Q Z seven pro का भी सेम डेटा यही रहेगा। एंड यहाँ पे एक्सनोस की बात करें तो सैमसंग से मैंने लिया है सैमसंग एफ फिफ्टी फोर से। बात करें यहाँ पे इसके फ्री फायर की तो 60 एंड 40 का सपोर्ट देखने को मिलेगा। ग्राफिक सपोर्ट में मैक्स हाई दोनों ही रहेगा सपोर्ट। एंड यहाँ पे जो पबजी मोबाइल है इसमें 60 एंड 30 का सपोर्ट मिलेगा। ग्राफिक सपोर्ट में डायमेंसिटी बेटर होगा काफ़ी, जो कि एच डी आर के साथ अल्ट्रा सपोर्ट करेगा। एक्सनोस में एच डी के साथ हाई सपोर्ट रहेगा। एंड यहाँ पे कॉल ऑफ ड्यूटी का भी यही है कि 60 एंड 30 सपोर्ट मिलेगा। ग्राफिक सपोर्ट में डायमेंसिटी में वेरी हाई के साथ वेरी हाई पे गेम चलेगी एंड एक्सनोस में मीडियम के साथ हाई। नेक्स्ट अब बात करते हैं वीडियो कैप्चर की। तो वीडियो कैप्चर में दोनों processor similar four K thirty F P S के साथ रहेंगे। प्लेबैक भी दोनों प्रोसेसर का similar four K thirty F P S के साथ रहेंगे। डिस्प्ले का थोड़ा डिफरेंस आएगा। डायमेंसिटी में one thousand nine hundred twenty into one thousand two hundred pixels का मैक्सिमम डिस्प्ले सपोर्ट मिलेगा एंड एक्सनोस में two thousand nine hundred sixteen to one thousand four hundred and forty pixels का डिस्प्ले सपोर्ट मिलेगा। एन पी यू दोनों ही प्रोसेसर में दिए गए हैं। अब बात करें यहाँ पे कनेक्टिविटी की तो दोनों प्रोसेसर फाइव जी सपोर्ट करते हैं। बैंड एक बार आप ध्यान से चेक कर लीजिएगा। फोर जी की बात करें तो यहाँ पे डायमेंसिटी में L T gate twenty one support मिलेगा, एक्सनोस में एल टी गेट एटीन सपोर्ट मिलेगा। ब्लूटूथ यहाँ पे five point three and five point three की टेक्नोलॉजी देखने को मिलेगी। वाईफाई में दोनों ही प्रोसेसर वाईफाई सिक्स का सपोर्ट करते हैं, तो बेटर कनेक्टिविटी यहाँ पे इस बार दोनों में ही है, but four G and five G का थोड़ा जो बेटर रहेगा वो आपको डायमेंसिटी में देखने को मिलेगा। अब बात करें यहाँ पे बेंचमार्क स्कोर की। गीक बेंच 5 का स्कोर है, not geek bench 6। काफ़ी लोग कंफ्यूज कर जाते हैं, इसलिए पहले बता रहा हूँ। यहाँ पे जो सिंगल कोर परफॉर्मेंस स्कोर है डायमेंसिटी का 860 आएगा एंड एक्सनोस का 776। एंड यहाँ पे जो मल्टी कोर परफॉर्मेंस टेस्ट है इसमें डायमेंसिटी का 2300 स्कोर आएगा एंड यहाँ पे एक्सनोस का 2599 स्कोर आता है। तो यहाँ पे जो आपको ओवरऑल मल्टी कोर परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी एक्सनोस में बेटर मिलेगी, because में 4 कोर लगाए गए हैं कॉर्टेक्स ए सेवेंटी एट के। एंड अंतुतु बेंचमार्क की बात की जाए तो अंतुतु बेंचमार्क स्कोर में यहाँ पे डायमेंसिटी का स्कोर ये अंतुतु बेंचमार्क 10 से मैंने लिया है, seven lakh twenty eight thousand nine hundred nine hundred and eleven score करेगा। ये I Q Z seven pro का ऑफिशियल स्कोर है। एंड यहाँ पे जो एक्सनोस का स्कोर है ये five lakh and fifteen thousand score करेगा। तो यहाँ पे जो परफॉर्मेंस ड्रॉप आपको देखने को मिल रहा है वो एक्सनोस में थोड़ा ज़्यादा हो गया है, क्योंकि सॉफ्टवेयर ऑप्टिमाइजेशन एंड बाकी चीज़ें भी मैटर करती हैं। एंड यहाँ पे बात करें थ्री बेंचमार्क स्कोर की, थ्री बेंचमार्क स्कोर में डायमेंसिटी का स्कोर 4168 आएगा एंड एक्सनोस का स्कोर 2819 आएगा। देखिए लास्ट मैंने प्रीवियस आपको बताया था Exynos 1330 में कि वो काफ़ी कम ऑप्टिमाइज्ड है माली जी सिक्सटी एट के साथ, लेकिन सेम जी पी यू इसमें भी लगा है, माली जी sixty eight M P five है ये, लेकिन यहाँ पे आपको देखना है बेटर स्कोर मतलब बेटर गेमिंग का एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा Exynos 1380 में। एंड हाँ, वो अंतुतु बेंचमार्क का एक पॉइंट और मिस हो गया कि अंतुतु बेंचमार्क में जो ये स्कोर था I Q Z seven pro के अंतुतु बेंचमार्क 10 का था, वैसे अगर आप वीवो के अंतुतु बेंचमार्क 10 का स्कोर देखेंगे वो तो 6 लाख ही जाता है।
अब बताता हूँ कंक्लूजन की कौन सा प्रोसेसर किस मामले में बेटर हुआ। सीपीयू परफॉर्मेंस के मामले में Dimensity 57 स्कोर करेगा, Exynos का स्कोर 51 होगा। तो परफॉर्मेंस के मामले में Exynos काफ़ी क्लोज रहेगा यहाँ पे Dimensity के, बट 6 नंबर का डिफरेंस भी काफ़ी रहता है। एंड यहाँ पे गेमिंग परफॉर्मेंस की बात करें तो गेमिंग परफॉर्मेंस पे Dimensity डेफिनेटली बेटर है, 55 स्कोर करेगा, Exynos का स्कोर 39 है। बट यहाँ पे इसके प्रीवियस वर्जन 1330 से Exynos 1380 बेटर है, लेकिन Dimensity से पीछे रहेगा। एंड अब बात करें बैटरी लाइफ सपोर्ट की, तो बैटरी लाइफ में यहाँ Dimensity का स्कोर 93 है 4 नैनोमीटर TSMC की वजह से। एंड यहाँ पे जो Exynos है इसमें 89 स्कोर आएगा 5 नैनोमीटर सैमसंग टेक्नोलॉजी की वजह से। पर्सनल स्कोर की बात बताऊँ कि कौन सा प्रोसेसर बेटर हुआ, तो जो Dimensity है मैं 63 देता हूँ, यहाँ पे Exynos को 53 देता हूँ। 10 नंबर का डिफरेंस है, लेकिन यहाँ पे Exynos में इस बार चार जो कोर लगाए गए हैं कॉर्टेक्स से 78 के, उसकी वजह से यहाँ पे परफॉर्मेंस मल्टी कोर की काफ़ी बढ़ जाती है। प्लस आपको देखना पड़ेगा ये कि आपके फ़ोन में L P D D R five one U F S three point one का सपोर्ट आ रहा है कि नहीं, क्योंकि ज़्यादातर जो फ़ोन है उसमें आता नहीं है, उसमें L P D D R four X and U F S three two point two का ही सपोर्ट आता है, जिसकी वजह से मेजर परफॉर्मेंस ड्रॉप होती है। तो अगर आपको सैमसंग का फ़ोन लेना है सैमसंग, तो आप सैमसंग के Exynos 1380 की तरफ जा सकते हैं, अच्छी परफॉर्मेंस मिलेगी, बट गेमिंग का थोड़ा इशू रहेगा, अगर आप एच डी आर अल्ट्रा पे प्ले करना चाहते हैं तो नहीं हो पाएगा। लेकिन दोनों ही प्रोसेसर काफ़ी अच्छे प्रोसेसर हैं, एक सैमसंग मिलेगा एंड बाकी एक दूसरा I Q Z seven pro में देखने को मिल रहा है। तो ये आपके ऊपर है कि आपका बजट कैसा है एंड आपको कौन सा फ़ोन प्रीफर करते हैं। वैसे इन दोनों प्रोसेसर अच्छे प्रोसेसर हैं। अगर आप कोई फ़ोन ले रहे हैं तो ज़रूर बताइएगा ताकि और लोगों की भी हेल्प हो, और कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट कर सकते हैं। और अगर ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा ताकि मेरी हेल्प हो। Thanks for watching.